Welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत सुंदर टॉपिक कि घर में प्रसाद को कैसे बनाया जाए, क्योंकि हम जब भी कहीं मंदिर जाते हैं या किसी ऐसे टेंपल पे जाते हैं या पवित्र स्थान पे जाते हैं तो वहाँ प्रसाद खाने को मिलता है। तो हम सोचते हैं कि क्या घर में प्रसाद नहीं बनाया जा सकता है? तो हाँ दोस्तों, घर में ही प्रसाद बनाया जा सकता है और बहुत अच्छा बनाया जा सकता है। तो आज हम जानेंगे कि घर में प्रसाद कैसे बनाएं, वो ऐसी क्या चीज़ मिलाई जाती है जो प्रसाद हो जाता है। तो जानेंगे प्रसाद को घर में कैसे बनाएं। तो बने रहें हमारे इस पूरे वीडियो के साथ। तो प्रसाद जो है आ, वो एक परमात्मा की याद में, भगवान की याद में, प्रभु की याद में जो चीज़ बनाई जाए उसको प्रसाद बोलते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा उसमें परमात्मा की ब्लेसिंग हो, परमात्मा की जो दिव्य शक्तियां हैं वो उसमें ऐड हो, उसको दोस्तों बोलते हैं प्रसाद। यही बात दोस्तों मंदिर में होती है। मंदिर में हम जाते हैं, प्रसाद को ख़रीदते हैं। खरीदने वाला और बनाने वाला और ग्रहण करने वाला, तीनों में बहुत अंतर है। बनाने वाले ने भले ही ना नहाया हो, आप देखते हैं उसने नहाया नहीं है, लेकिन वो मंदिर जाते ही प्रसाद बन जाता है। और हम अपने घर में नहा धो के किचन को अच्छे से क्लीन करके फिर भोजन को बनाते हैं, लेकिन वो प्रसाद नहीं बनता। लेकिन मंदिर में बाहर बेच रहा है जो, जिसने मिठाई बनाई है उसने नहाया नहीं है, ना अच्छे से बर्तन साफ किए हैं, लेकिन वो प्रसाद क्यों हो जाता है? क्योंकि वो मंदिर में पवित्र स्थान पे जाता है, वहाँ पे भगवान की शक्तियाँ ऐड हो जाती हैं, इसलिए दोस्तों प्रसाद बन जाता है। तो हम भी क्या करें, जब भी घर में भोजन बनाएं तो ज़्यादा से ज़्यादा हम भगवान की याद में बनाएं। हम भोजन बनाते हैं, गलती कर देते हैं। हम भोजन बनाते हैं तो कहते हैं बेटा भूखा आ रहा होगा उसके लिए भोजन बना रहे हैं। तो हम किसके लिए भोजन बनाया? भगवान के लिए नहीं बनाया, बेटे के लिए भोजन बनाया। बेटा भूखा आ रहा होगा, पति भूखा आ रहा होगा तो उसके लिए भोजन बनाया। तो कि, किसका उसमें शक्तियाँ किसके लिए ऐड हो गई? वो पति के लिए हो गई, क्योंकि हम पति की याद में भोजन बना रहे हैं, बेटे की याद में भोजन बना रहे हैं। अगर हम परमात्मा के लिए भोजन बना रहे हैं, भगवान के लिए, प्रभु के लिए, अल्लाह के लिए, गॉड के लिए भोजन बना रहे हैं, तो हम उसकी याद में भोजन को बनाएं कि हम आज परमात्मा के लिए भोजन बना रहे हैं और ये प्रसाद बनेगा। और जब वो प्रसाद बन के तैयार हो जा होगा तो उसमें सबसे ज़्यादा से ज़्यादा शक्तियाँ होंगी, ताकत होगी, तो उसको हम बोलेंगे प्रसाद। तो यही दोस्तों प्रसाद और घर के खाने में अंतर होता है। तो दोस्तों अब हमें पता चल गया कि प्रसाद को बनाना कैसे है। यानी परमात्मा की याद में, भगवान की याद में किचन में जाएंगे, पहले उसको बुलाएंगे, उस सर्वशक्तिमान को बुलाएंगे कि हे मेरे परमपिता परमात्मा, आप भी मेरे साथ किचन में आ जाइए और आज हम अकेले नहीं, आपके साथ भोजन बनाएंगे, आपके लिए बनाएंगे। तो दोस्तों प्रसाद ज़रूर हो जाएगा, उस खाने में ताकत ज़रूर आएगी और हम जिस किसी को भी खिलाएंगे तो क्या होगा, उस उसको भगवान की ब्लेसिंग मिलेगी, वो शक्तियाँ मिलेंगी जो परमात्मा के पास हैं, जो हम चाहिए वो हमें मिलेगा। हमारी मन की जो भावनाएं हैं, जो मन के विचार हैं, वो बदलेंगे। तो आज एक संकल्प लेंगे कि आज से हम जो भोजन बनाएंगे वो परमात्मा की याद में बनाएंगे और परमात्मा की याद में बनाएंगे, परमात्मा की याद में खाएंगे तो वो प्रसाद। और आज से हम घर में खाना नहीं बनाएंगे, क्या बनाएंगे? प्रसाद बनाएंगे। तो जब हम रोज़ प्रसाद खाएंगे, सोचिए जब एक दिन के प्रसाद के खाने से हमारी बुद्धि ठीक हो सकती है, परिवर्तन हो सकता है, ताकत आ सकती है, और जब अगर हम घर में रोज़ प्रसाद बने और रोज़ प्रसाद खाएं तो हम वास्तव में तो हम फिर देवी देवता बन जाएंगे। तो चलिए आज से हम रोज़ घर में प्रसाद बनाएंगे और प्रसाद को खाएंगे और हेल्दी और वेल्दी बनते जाएंगे। तो अब हम अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और बने रहे मेरे इस यूट्यूब चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।